महान वैज्ञानिक Albert Einstein का निधन यूँ तो साल 1955 में हो गया था, लेकिन उनका दिमाग और दिमागी क्षमता आज भी चर्चा में है। बहुत कम लोगों को पता है कि उनके निधन के बाद दिमाग का प्रशिक्षण किया गया था। चीरफाड़ करने पर पता चला था कि आइंस्टाइन का दिमाग सामान्य मनुष्य के दिमाग से भारी था। उसका वज़न डेढ़ किलो का था। दूसरी अहम जानकारी ये रही कि उनके दिमाग का सिल्वियन फिशर दूसरों के दिमाग से छोटा था। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ए और आज की इस video में हम जानेंगे Albert Einstein के दिमाग के बारे में कुछ अमेजिंग सी बातें। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो दिन था 18 अप्रैल 1955 जब दुनिया के महान साइंटिस्ट Albert Einstein ने दुनिया को अलविदा कहा था। 17 अप्रैल 1955 को अचानक से आइंस्टाइन की धमनियों में इंटरनल ब्लीडिंग होने के कारण उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहाँ डॉक्टरों ने कहा कि कुछ सर्जरी के बाद आपकी जान को बचाया जा सकता है। लेकिन तब इस पर आइंस्टाइन बोले, नहीं, मैं मेरे हिस्से का काम कर चुका हूँ, अब जाने का समय आ गया है। और वहीं हॉस्पिटल में उनकी मृत्यु हो गई। मरने के बाद आइंस्टाइन चाहते थे कि उनकी बॉडी पर किसी भी प्रकार की रिसर्च ना की जाए और उनकी बॉडी को जला दिया जाए, लेकिन पैथोलॉजिस्ट थॉमस हार्वे, जिन्हें आइंस्टाइन की मृत्यु के बाद उनके मृत शरीर की जाँच करने के लिए भेजा गया था, उन्होंने आइंस्टाइन की आँखें और दिमाग को उनके शरीर से निकाल लिया और लंच बॉक्स में रखकर वहाँ से भाग गया, ताकि पता लगाया जा सके कि आखिर उनके दिमाग में ऐसा क्या था जो उन्हें इतना बड़ा जीनियस बनाता था। थॉमस हार्वे के अनुसार आइंस्टाइन के मरने के तुरंत बाद उसने आइंस्टाइन के दिमाग का वेट मेजर किया, जो कि 1230 ग्राम था। उसके बाद लगभग 20 साल तक उसने आइंस्टाइन के ब्रेन को सुरक्षित रखा। बाद में आइंस्टाइन के बेटे की अनुमति मिलने के बाद उसने आइंस्टाइन के दिमाग पर रिसर्च करना शुरू कर दिया। उसके बाद आइंस्टाइन के दिमाग को 200 हिस्सों में काटा गया और उन्हें दुनिया के अलग-अलग रिसर्चर्स के पास भेजा गया और रिसर्चर्स को कुछ ऐसे चौंका देने वाले फैक्ट्स पता चले जो Albert Einstein को इतना जीनियस बनाते थे। तो चलिए जानते हैं उन फैक्ट्स के बारे में जो आइंस्टाइन को इतना बड़ा जीनियस बनाते थे। Fact number one, density of neurons. Einstein की ब्रेन की सबसे रोचक बात यह थी कि उनके ब्रेन में ग्लियल सेल की मात्रा नॉर्मल ह्यूमन बीइंग के ग्लियल सेल से ज़्यादा थी। आइंस्टाइन के ब्रेन में इन्हीं सेल्स की संख्या ज़्यादा होने के चलते उनके दिमाग में बनने वाले सिनेप्टिस कनेक्शन, मतलब न्यूरॉन्स के बीच के कनेक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग थे और इसी स्ट्रॉन्ग कनेक्शन के चलते उनका दिमाग इतना पावरफुल दिमाग था। और जैसा कि हम जानते हैं कि ग्लियल सेल्स न्यूरॉन को नरिश करने का काम करते हैं, तो इन्हीं सेल्स के चलते उनके दिमाग के न्यूरोप्लास्टिसिटी एंड न्यूरोजेनेसिस एबिलिटी बहुत ज़्यादा थी।
हमारे दिमाग की न्यू न्यूरॉन बनाने की एबिलिटी को न्यूरोजेनेसिस कहा जाता है। फैक्ट नंबर टू, आइंस्टाइन की ब्रेन की एक और चौंका देने वाली बात यह थी कि उनके ब्रेन में सिल्वियन फिशर नाम का पार्ट नहीं था, जो कि एजिंग के लिए जिम्मेदार होता है। Fact number three, corpus callosum. हमारा ब्रेन दो हिस्सों में बटा रहता है, left hemisphere and right hemisphere, और दोनों हेमिस्फीयर का अपना अपना अलग अलग काम होता है। जैसे कि लेफ्ट वाला हिस्सा रिस्पॉन्सिबल होता है लॉजिक के लिए और मैथमेटिकल स्किल्स के लिए, वहीं राइट वाला हिस्सा आर्ट के लिए, इमेजिनेशन के लिए, क्रिएटिविटी के लिए, न्यू आइडियाज़ के लिए जिम्मेदार होता है। ब्रेन के दोनों हिस्से कॉर्पस कॉलोजम के ज़रिए आपस में जुड़े होते हैं। कॉर्पस कॉलोजम का काम होता है दोनों हेमिस्फीयर में होने वाली एक्टिविटी को रिकॉग्नाइज करना। कॉर्पस कॉलोजम के ज़रिए ही इंफॉर्मेशन एक हिस्से से दूसरे हिस्से में ट्रैवल करती है, यानी कि जितना अच्छा कॉर्पस कॉलोजम होगा, मतलब जितनी मोटी कॉर्पस कॉलोजम होगी, उतने अच्छे कनेक्शन इन दोनों के हेमिस्फीयर के बीच में होंगे, और जितने अच्छे कनेक्शन होंगे उतना इंटेलिजेंट वो इंसान होगा। वहीं अगर बात करें आइंस्टाइन के कॉर्पस कॉलोजम के बारे में, तो वह आम इंसान के कंपैरिजन में बहुत मोटी थी और उनके ब्रेन के तीन हिस्सों के वेल कनेक्टेड होने के चलते, जो कि विजुअल कॉर्टेक्स, प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स और पेरिटल कॉर्टेक्स, इसलिए उनका दिमाग ही उनकी लेबोरेटरी था। अब इन तीनों ब्रेन पार्ट्स की बात करेंगे हम बाद में, पहले जानते हैं कि हम अपने प्री कॉर्पस कॉलोजम को किस तरह बढ़ा सकते हैं। How to increase the thickness of corpus callosum. The answer is meditation. जितना देर हम मेडिटेशन करेंगे उतनी ही थिक कॉर्पस कॉलोजम होती जाएगी, क्योंकि मेडिटेशन के दौरान दोनों हेमिस्फीयर साइमल्टेनियसली काम करते हैं। जितना ज़्यादा आप मेडिटेशन करेंगे उतने ज़्यादा आपके दोनों हेमिस्फीयर के बीच के कनेक्शन स्ट्रॉन्ग होते जाएंगे। Fact number three, parietal lobe. Einstein के ब्रेन की एक खूबी ये भी थी कि उनके ब्रेन का लेफ्ट पेरिएटल लोब आम इंसान से लगभग पंद्रह परसेंट बड़ा था। अब ये कोई नहीं जानता कि उनके ब्रेन का पेरिएटल लोब जेनेटिक था या ब्रेन के इस हिस्से का बहुत ज़्यादा यूज़ करने से वो बहुत बड़ा हो गया था। खैर सच जो भी हो, लेकिन ब्रेन का ये हिस्सा मैथमेटिकल एंड लॉजिकल स्किल्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। पजल, कोडिंग करके आप अपने लेफ्ट हेमिस्फीयर का यूज़ बढ़ा सकते हैं।